Film की शुरुआत होती है डरावने जंगल से, जहाँ एक आदमी डरा हुआ भाग रहा था। उसके हाथ में गन भी थी, जहाँ तभी आकर एक Vampire उसे काट लेता है, जिसके बाल नहीं थे और काफी डरावना लग रहा था, क्योंकि बड़े बड़े खौफनाक दांत थे। Vampire यानी इंसानों का खून पीने वाले। अब इससे पहले कि Vampire उसका सारा खून पी जाता, तभी यहाँ सूरज निकल आता है, जिसमें जलने से वो Vampire जलकर राख बन जाता है। अब उसका तो खात्मा हो गया था, पर उसके काटने की वजह से ये आदमी भी अब एक Vampire बन गया था, क्योंकि सूरज की रोशनी इसे भी जला रही थी। तब अपनी जान बचाने के लिए वो चादर ओढ़कर वहाँ से भागता है और एक Shed में आकर छुप जाता है, जो इस Movie का नाम भी है। इसके बाद हम एक लड़के Stan को देखते हैं, जिसे उसकी मोम जगाने के लिए आई थी नाश्ता करने के लिए। वो नाश्ता कर ही रहा था कि तभी उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि अचानक उसकी मोम की हालत इतनी खराब हो जाती है कि उनके सारे बाल उतर गए थे, साथ ही चेहरा भी काला पड़ने लगा था। कुछ ही सेकंड्स में उसकी पूरी फैमिली ही मारी गई। अब यहाँ हम जान पाते हैं कि Stan का बुरा सपना था, पर हकीकत में भी उसके माँ बाप जिंदा नहीं थे। उसने जैसे देखा वैसे उसके माँ बाप की मौत हुई और अब वो अपने दादा के साथ उनके घर पर ही रहता है। पर फौजी होने की वजह से वो थोड़ा सख्त थे, इसीलिए उनका बर्ताव Stan के साथ अच्छा नहीं था, तो ये भी उन्हें खास पसंद नहीं करता था। अब हर रोज की तरह वो स्कूल के लिए निकल जाता है। हम देख पाते हैं कि वो Shed जहाँ Vampire आदमी छुपा है वो Stan के घर के बाहर ही है। रास्ते में उसके स्कूल के शरारती बच्चे उसका ध्यान भटका देते हैं। वो साइकिल पर था, इसीलिए एक पुलिस ट्रक में जाकर लगता है, जिसमें एक ऑफिसर और एक शेरिफ थी। उस पर दोनों को काफी गुस्सा आता है। बाहर आकर ऑफिसर Stan को कहता है कि अब तो तुम्हें छोड़ रहे हैं, पर आगे से कोई छूट नहीं दी जाएगी। स्कूल में तीनों शरारती लड़के Stan के दोस्त को भी परेशान कर रही थी। फिर तभी यहाँ Stan आकर उसे बचा लेता है। इन लोगों की लड़ाई होने लगी थी, क्योंकि ये सिर्फ आज का ही नहीं रोज का काम था। उनकी लड़ाई बढ़ती कि तभी यहाँ टीचर आकर उन्हें अलग अलग कर देते हैं। यही हम एक लड़की रॉक्सी को देखते हैं, जो पहले Stan की ही दोस्त थी, पर उसे छोड़कर अब वो शरारती ग्रुप के साथ मिल गई है। ये अभी भी उनके साथ ही है, जबकि वो लोग उसके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते। Stan और उसका दोस्त थोड़ा एंजॉय करने के लिए बाहर आ गए थे, जिस बीच उसका दोस्त रॉक्सी को लेकर मजाक मजाक में कोई गलत बात कर देता है, जिस बात से Stan चिढ़ जाता है, क्योंकि वो रॉक्सी को पसंद करता था। नाराज होकर वहाँ से जाने लगता है। उसका दोस्त कहता है कि तुम एक नंबर के पागल डरपोक इंसान हो, पैसे गाड़ी के लालच में वो तुम्हें छोड़कर चली गई और तुम अभी भी उसके पीछे पागल हो। तब Stan कहता है कि मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं है, अच्छी जिंदगी गुजारने का सबको हक होता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। वो घर जाकर भी रॉक्सी के बारे में ही सोच रहा था कि तभी उसके दादाजी उसे बुला लेते हैं घास काटने के लिए। तो वो अपने डॉग को बाहर लाता है बांधने के लिए, जहाँ तभी अचानक डॉग का बर्ताव बदल जाता है, क्योंकि वो लगातार Shed की तरफ देखकर भौंके ही जा रहा था। Stan को गड़बड़ लगती है, इसीलिए वो चेक करने Shed के अंदर जाता है, जहाँ उसे इंसानी दांत मिलते हैं जो उसे Vampire आदमी के थे, क्योंकि अब वो भी पूरी तरह ही Vampire बन गया था। फिर पीछे से आकर वो Stan पर हमला कर देता है, लेकिन खिड़की के जरिए जैसी धूप अंदर आती है वो जलने लगा था। Stan को छोड़ देता है। मौका देकर वो भागकर बाहर आ गया था और इस तरह से उसकी जान बच पाती है। Stan उसे धमकी देने लगता है कि चुपचाप बाहर आ जाओ, वरना मैं अपना डॉग तुम्हारे ऊपर छोड़ दूंगा। धमकी के बावजूद।
भी जब वो बाहर नहीं आता तो Stan अपना डॉग छोड़ ही देता है, जो भाग भाग कर Shed के अंदर चला जाता है। अब वो गया तो ठीक ठाक ही था, पर वापस उसका सर ही आता है, जो देखकर Stan एकदम काफी डर जाता है, क्योंकि उसे समझ लग गई थी कि यहाँ कोई मजाक नहीं चल रहा, बल्कि कोई बड़ी गड़बड़ है। इसीलिए वो हथियार लेने घर के अंदर जाता है, जहाँ उसके दादा उसे रोककर डॉग के बारे में पूछते हैं। तब Stan उन्हें सारी बात बता देता है कि वहाँ Shed में कोई राक्षस, कोई जानवर है, उसने हमारे डॉग को मार डाला है। पर उसके दादा को जरा भी यकीन नहीं होता। पर जब वो चेक करने बाहर जाते हैं तो अपने डॉग का कटा हुआ सर देखकर यकीन उनको हो चुका था, उन्हें गुस्सा आ गया था। इसलिए Stan के मना करने के बाद भी वो Shed में चले ही जाते। अगले ही पल जमीन पर आके गिरते हैं, जिनकी पीठ पर Vampire ने हमला कर दिया था क्योंकि खून निकल रहा था। Stan उन्हें बचाने के लिए काफी जोर लगाता है, पर Vampire काफी ताकतवर था, खींचकर उन्हें अंदर ले ही जाता है। वो फिलहाल जंजीरों से पूरे Shed को बंद कर देता है, सील कर देता है, क्योंकि उसे क्या करना चाहिए ये बात समझ नहीं आ रही थी। पुलिस को वो बता नहीं सकता था क्योंकि वो उल्टा इसी जेल में बंद कर देगी। रात को जब वो सोने की कोशिश कर रहा था तो तभी कोई उसका दरवाजा खोलने लगता है, जो नहीं खुलता क्योंकि लॉक था। फिर Shed से Vampire उसे बुलाने लगता है और वो भी हिप्नोटाइज होकर Shed की तरफ जाने लगता है। जैसे ही वो Shed का दरवाजा खोलता है, Vampire एकदम उस पर झपट पड़ता है, लेकिन तभी चौंक कर उसकी आंख खुल जाती है क्योंकि ये बस उसका बुरा सपना था। अगले दिन स्कूल में वो सब बुलाने की कोशिश कर रहा था कि तभी उसके पास ही रॉक्सी गुजरती है। वो Stan को उदास देखकर उसके पास आकर बैठ जाती है। दोनों बातें करने लगते हैं और अपने पुराने वक्त को याद कर रही थी कि तभी यहाँ उन्हें परेशान करने के लिए शरारती ग्रुप का लीडर मार्बल आ जाता है। वो रॉक्सी को चिढ़ाने लगता है कि तुम एक बुज़दिल डरपोक इंसान के साथ बैठी हुई हो। अब उनके जाने के बाद तभी यहाँ Stan का दोस्त आ जाता है, जिसे देखकर रॉक्सी वहाँ से जा चुकी थी। तब Stan अपने दोस्त पर गुस्सा करने लगता है कि तुमने आकर सारा काम खराब कर दिया, हमारी बनती बात बिगाड़ दी और मैं उसे Shed के बारे में भी नहीं बता पाया। ये बात करके दोनों अपने अपने रास्ते पर निकल जाते हैं, पर बदकिस्मती से Stan के दोस्त को मार्बल और उसके शरारती दोस्त मिल जाते हैं, जो उसे पकड़कर काफी बुरी तरह मारने लगते हैं। उधर Stan Vampire का सामना करने के लिए एक बैट लेकर जाता है। वो बहुत हिम्मत बहादुरी से गया होता है, पर एकदम से Shed का दरवाजा तोड़कर Vampire जैसे उसे पकड़ता है, वो काफी डर गया था, लेकिन धूप निकल रही थी जो जैसे Vampire के हाथों पर पड़ती है वो जलने लगता है। Stan को छोड़ देता है और कुछ इस तरह से उसकी जान बच पाती है। वो अभी इस सदमे से बाहर नहीं आया था कि तभी उसका दोस्त भी बेचारा यहाँ आ जाता है मार खाकर। काफी मारा हुआ था उन लोगों ने उसे, उसे काफी गुस्सा आया हुआ था, इसलिए Stan से पूछता है कि बताओ Shed के अंदर क्या है जिसकी तुम बात कर रही थी। तब Stan उसे सारी बात तो बता देता है, पर उसे फिर भी यकीन नहीं होता। वो कहता है कि अगर ये सच है तो साबित करके दिखाओ। वो ये कहकर Shed की तरफ बढ़ जाता है कि मैं भी तुम्हारा वो Monster देखना चाहता हूँ। वो जैसे उसका भयानक चेहरा देखता है उसे यकीन हो जाता है। वो डर भी गया था, जिसके बाद दोनों दोस्त मिलकर लकड़ियाँ लगाकर दरवाजे की उस छेद को बंद कर देते हैं। Stan उसे कहता है कि मुझे मशवरा दो कि मुझे क्या करना चाहिए, जिस पर उसका दोस्त जवाब देता है कि ऐसा करते हैं उन शरारती लड़कों को यहाँ लाकर बंद कर देते हैं, जिससे मेरा बदला भी पूरा हो जाएगा, साथ ही आगे से किसी को परेशान भी नहीं करेंगे क्योंकि जिंदा ही नहीं बचेंगे। Stan उसे कहता है कि तुमने कितने आराम से खून की उन्हें मारने की बात कर दी, जबकि मेरा ऐसा कोई ख्याल था ही नहीं और हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले। दरअसल Stan का दोस्त बदले की आग में पूरा पागल होता जा रहा था, जो कोई अच्छी चीज नहीं थी।
Stan को भी डर लगने लगा था कि कहीं ये किसी को Vampire के बारे में बता ना दे, पर उसका दोस्त भरोसा दिलाता है कि बेफिक्र रहो, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला। रात को Stan एक Film देख रहा होता है जिसमें वो ये तरीका सीखना चाह रहा था कि Vampire को कैसे मारा जाए। उसे तब तीन तरीके पता चलते हैं। पहला, उसे धूप में जलाकर मारना, दूसरा, उसके दिल को खत्म करना और तीसरा, उसके सर को काटकर जिस्म से अलग करना। Film देखते देखते ही वो सो जाता है, जिस बीच दीवार पर लगे पोस्टर में से एक लड़की निकलकर उसके पास आ जाती है, जो और कोई नहीं बल्कि रॉक्सी थी। Stan की आँख खुल गई थी। उसे देखकर वो अभी हैरान हो ही रहा था कि तभी रॉक्सी खतरनाक Vampire में बदलकर एकदम उसे काट लेती है, जिससे एक बार फिर डरकर उसकी आँख खुल जाती है, क्योंकि ये उसका बुरा सपना था। बाहर जाने के लिए वो जैसे जूता पहनने लगता है तो तभी उसकी नजर बेड के नीचे जाती है, जहाँ वो Vampire छुपा हुआ था, जो Stan पर झपट पड़ता है, जिससे दोबारा उसकी आँख खुल जाती है और हम समझ गए कि ये भी उसका सपना था और अब जाकर वो सच में जागा है, जिससे साफ जाहिर था कि वो जागते हुए भी परेशान रहता है और सोते हुए भी। डर की वजह से वो चाकू अपने साथ लेकर ही सोया हुआ था, जिसका कट उसके अपने चेहरे पर ही लग जाता है। वो सोचने लगता है कि अगर ऐसा ही सब चलता रहा तो मैं पागल हो जाऊंगा, इसीलिए एक सुराख करने वाली मशीन लेकर वो Shed की छत पर छेद करने लगता है ताकि सूरज की रोशनी अंदर आए और Vampire को जलाकर मार दे। लेकिन उसे पूरी तरह खत्म करने से पहले वो दोबारा घर के अंदर आता है, जहाँ उसके घर के बाहर शेरिफ आ जाती है उसके दादा को ढूंढने के लिए। Stan शेरिफ को वहाँ से भेजने के लिए झूठ बोल देता है कि मेरे दादा अभी घर पर नहीं है, जो सुनकर शेरिफ को शक होने लगता है क्योंकि उनकी गाड़ी तो घर के बाहर ही खड़ी थी। वो फिर Stan से एक फैमिली के बारे में पूछती है, जिस पर वो कहता है I am sorry, मैं उस फैमिली को भी नहीं जानता। जिस बात से वो और भी शक में बढ़ जाती है क्योंकि वो फैमिली उसी घर के बहुत ही पास रहती थी। उस फैमिली के जानवरों को कोई मार रहा था। कातिल को ढूंढने के लिए उस फैमिली का हेड जंगल में गया था, पर अभी तक वापस नहीं आया। जिससे हम समझ पाते हैं कि शुरुआत में हमने जिस आदमी को देखा था जो जंगल में डरा हुआ भाग रहा था, वो दरअसल उस फैमिली का हेड ही था, जो Vampire बनने की वजह से Stan की Shed में ही छुपा हुआ है। उसे स्कूल से देर हो रही थी तो किसी भी बात का वो ठीक से जवाब नहीं देता। शेरिफ उसे कहती है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें स्कूल तक छोड़ सकती हूँ, जिस पर मजबूरन Stan को मानना ही पड़ता है। लेकिन जाते जाते शेरिफ उसके दादाजी की छड़ी देख लेती है जो जमीन पर गिरी हुई थी। स्कूल आकर Stan रॉक्सी से मिलता है, जो उससे पूछती है कि तुमने अपना क्या हाल बना रखा है, सब ठीक तो है? उनकी बात के दौरान ही मार्बल वहाँ आकर रॉक्सी को फिर से चिढ़ाने लगता है। उसने आज हद ही पार कर दी थी, जो चीज Stan से बर्दाश्त नहीं होती, इसीलिए वो मार्बल को मुक्कों से मारने लगता है। वो मार मार कर उसे नीचे गिरा देता है, पर वो कुछ भी नहीं कर पाता और इस तरह से सबके सामने उसकी अकड़ निकल जाती है। Stan को उस पर इतना गुस्सा था कि वो उसे मारता ही जा रहा था। अब इससे पहले कि वो मार्बल को जान से खत्म करता, टीचर यहाँ आकर उसे रोक लेती है और गुस्से में कहती है कि मैं तुम्हारे बर्ताव से पहले ही काफी परेशान हूँ, लेकिन आज तो तुमने हद ही पार कर दी। अब मैं तुम्हारे दादा के साथ मीटिंग करके सब कुछ बता दूंगा। वो फोन नहीं उठा रही तो तभी मैंने शेरिफ को भेजा है उन्हें लाने के लिए। ये सुनकर Stan एकदम काफी घबरा जाता है क्योंकि वो जानता था कि अगर वो Shed तक पहुँच गई तो बहुत बुरा होगा। तो वो बगैर सोचे समझे वहाँ से भागकर घर के लिए निकल जाता है और उसके पीछे पीछे मार्बल भी। उधर दरवाजा किसी ने नहीं खोला तो शेरिफ Shed की तरफ बढ़ी और जब उसने देखा कि उसे तो अच्छे से सील किया हुआ है तो वो समझ जाती है कि अंदर जरूर कोई ना कोई तो है। तभी इधर Stan भी आ जाता है, जिस पर फौरन शेरिफ गन तान देती है। हालांकि वो उसे काफी समझाने की कोशिश करता है पर वो कुछ भी सुनने को तैयार ही नहीं थी। Stan की लाख मना करने के बाद भी वो दरवाजा खोल देती है, जिसके अंदर से फौरन Vampire बाहर आकर उसे सजा देता है, उसके गले पर काट कर। Vampire फिर उसका वो हाथ भी उखेड़ कर जिसमें से अलग कर देता है जिसमें गन थी। वो खींच कर फिर शरीफ को तो घर के अंदर ले जाता है, जबकि उसका हाथ वहीं बाहर ही गिर गया था। अभी Stan सदमे में ही था कि तभी उसकी परेशानी और बढ़ाने के लिए यहाँ मार्बल आ जाता है। वो उसे कहता है कि मैं अपनी बेइज्जती का बदला लेने आया हूँ, जो तुमने सबके सामने मुझे पीटा। Stan उसे कहता है, देखो, यहाँ एक और काफ़ी बड़ी मुसीबत है तो प्लीज़ अभी सही वक्त नहीं है। पर मार्बल उसकी एक नहीं सुनता और उस पर हमला करके उसे मारता ही जा रहा था। तब उसे बचाने के लिए वहाँ Stan का दोस्त आ जाता है, जिसने शरीफ की गन उठा ली थी। उसे देखकर मार्बल थोड़ा डर जाता है, क्योंकि बेशक वो थोड़ा डरपोक है, इतना चालाक नहीं है, पर पागलपन के मामले में वो सबसे आगे है। Stan उसे रोकने की कोशिश करता है, जिसके जवाब में वो कहता है कि अगर तुम बीच में आए तो मैं तुम्हें भी मारने में देर नहीं करूँगा, क्योंकि इतने सालों से मुझ पर ये लोग जुल्म कर रहे हैं, जिसका बदला मैंने आज लेकर ही रहना है। वो फिर गन पॉइंट पर मार्बल को Shed के अंदर जाने का कहता है। अंदर जाने से पहले मार्बल की नज़र कटे हुए हाथ पर पड़ती है। अब उसे देखकर वो डर तो गया था, लेकिन Shed के अंदर तो उसे जाना ही था। वो जैसे अंदर जाता है, Vampire उसे खींचकर उस पर हमला कर देता है। इस वजह से Stan अपने दोस्त पर काफ़ी गुस्सा करने लगता है कि तुमने क्या किया, एक बेकसूर की जान ले ली। बेशक वो मासूम नहीं है, पर उसने इतना बड़ा भी गुनाह नहीं किया था कि उसे मार ही डाला जाए। अब उनकी हाथापाई में वो Stan को गन से मारकर बेहोश कर देता है और जब उसकी आँख खुलती है तो वो अपने सामने रॉक्सी को पाता है। कटे हुए हाथ को देखकर रॉक्सी के जहन में भी कई सारे सवाल उठते हैं और उसके किसी भी सवाल का जवाब देने से पहले वो एक हथियार लेकर Shed के अंदर जाता है चेक करने के लिए, जहाँ उसे मार्बल की लाश दिखती है जिसे उसके दोस्त ने ही पकड़ा हुआ था, जो काफ़ी डरावना लग रहा था क्योंकि अब वो भी Vampire बन चुका था। Stan उसे पूछता है कि वो Vampire जो यहाँ पर था कहाँ गया है। तब उसका दोस्त जवाब देता है कि फ़िलहाल तो वो चला गया, पर तुमसे अपना बदला लेने के लिए वापस ज़रूर आएगा। इसी बीच यहाँ रॉक्सी भी आ जाती है। उसे देखकर जैसे Stan का ध्यान भटकता है, उसका दोस्त उस पर हमला कर देता है, पर मौका पाकर Stan एक लकड़ी उसके जिस्म में घुसाकर बाजू उसका धूप में कर देता है, जिससे वो थोड़ा जल गया था। धूप जैसे उसके पूरे जिस्म पर पड़ती है, वो जलने लगा था और दूर जाके गिरता है। Stan को लगता है कि शायद वो मर गया होगा, इसलिए बाहर आकर वो रॉक्सी को संभालता है। उसके पीछे पीछे Stan का दोस्त भी आ गया था, क्योंकि ये सब करके उसे पछतावा हो रहा था, लेकिन इसके लिए अब काफ़ी देर हो चुकी थी। वो जलने लगता है, इसलिए Stan उस पर कपड़ा डाल देता है ताकि उसकी जान बच सके, लेकिन तब तक वो अपना दम तोड़ चुका था क्योंकि काफ़ी जल गया था। अब ये मसला तो हल हो गया था, पर असली मसला अभी बाकी था और वो था पहला Vampire. उसका सामना करने के लिए दोनों ने पूरी तैयारी कर ली थी जो वो कर सकते थे, जैसे कि पूरे घर को अच्छे से सील कर देते हैं, बहुत सारी नोकदार लकड़ियाँ बना ली थी, साथ ही दोनों गाड़ियों को भी छुपा दिया था ताकि किसी को शक ना हो। अब जैसे ही रात होती है, ये दोनों उसका खात्मा करने के लिए तैयार बैठे थे कि तभी दरवाजे पर मार्बल के दोनों दोस्त आ जाते हैं। अब इस तरह से उनका प्लान खराब हो गया। हालाँकि ये दोनों उन्हें समझाते भी हैं कि निकल जाओ यहाँ से, पर वो उनकी एक नहीं सुनते। और फिर तभी यहाँ वो Vampire आ ही जाता है जिसे मार्बल के एक दोस्त ने देख लिया था। उसका दूसरा दोस्त बात नहीं मान रहा था, इसीलिए वो खुद ही अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागने लगता है, पर Vampire उसे ऊपर खींचकर काफ़ी बुरी मौत देता है क्योंकि उसका सारा ही खून वो निचोड़ चुका था। अब ये देखकर मजबूरन उन्हें दरवाज़ा खोलकर मार्बल के दूसरे दोस्त को अंदर लाना ही पड़ता है, पर कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि ऊपर वाले फ्लोर का दरवाज़ा बंद करना रॉक्सी भूल गई थी। और अब Vampire ऊपर आकर वहाँ घूमने लगता है। ये तीनों प्लान बनाती है कि हमें ऊपर जाकर उसे खत्म कर देती है। अपने अपने हथियार लेकर ये ऊपर आते हैं और Vampire को ढूँढने के लिए अलग अलग हो जाते हैं, जो इन्हें नहीं करना चाहिए था, क्योंकि तभी मार्बल के उस दोस्त के सामने उसका दूसरा दोस्त आ गया था, जो अब खुद भी Vampire था। वो अपने इस दोस्त पर हमला करके इसे भी Vampire बना देता है। रॉक्सी कमरे में जाकर तस्वीरें देखने लग जाती है। पीछे से मार्बल का Vampire दोस्त आकर उसे पकड़ लेता है। उसकी आवाज़ सुनकर Stan जैसे ही जाता है तो बीच में मार्बल के दोनों Vampire दोस्त आ गए थे। तो वो जल्दी से एक कमरे में जाकर उसे लॉक कर लेता है और गन लोड करने लग गया था ताकि उनके सर उड़ा सके। इसी बीच मार्बल के दोनों Vampire दोस्त भी ज़बरदस्ती अंदर घुस रही थी, जिस चीज़ का फ़ायदा उठाकर Stan एक ही गोली से दोनों को ढेर कर देता है, क्योंकि गोली उसने पहले वाले के मुँह में मारी थी, जो आर पार होकर पिछले वाले के सीने में जाकर लगती है। इस तरह से एक का सर फटकर जिस्म से अलग हुआ था, जबकि दूसरे का दिल। उधर Vampire जैसे रॉक्सी को काटने वाला होता है कि तभी यहाँ Stan आ जाता है, जिसने Vampire पर गन तानी हुई थी, पर वो इतना तेज था कि एक ही झटके में Stan के पास आकर गन उसे छीनता है और दूर फेंक देता है। तब Stan एक कुल्हाड़ी उठाकर उसके कंधे पर दे मारता है, पर इससे भी Vampire को ज़्यादा कुछ नहीं होता। वो Stan पर भारी पड़ के उसे मार ही रहा था कि बीच में रॉक्सी आकर उस पर गन तान देती है। उसे देखकर Vampire Stan को पीछे फेंक देता है और रॉक्सी की तरफ़ बढ़ने लगता है। तो वो गोली उस पर चलाते भी है, लेकिन कुछ नहीं होता। उसे बचाने के लिए Stan एक चाकू Vampire की तरफ़ फेंकता तो है, पर वो आकर रॉक्सी को ही लग जाता है, क्योंकि Vampire पीछे हट गया था। वो अब दोबारा से Stan को पकड़ लेता है उसे जान से मारने के लिए, लेकिन तभी रॉक्सी कुल्हाड़ी लेकर उसका सर जिस्म से अलग कर देती है, जिससे अब जाकर इस शैतान की मौत होती है। जिसके बाद वो इस पूरे ही Shed को जला देते हैं, सारे वैम्पायर्स की लाशों को इसके अंदर रखकर।